Hello friends and welcome to Cricrelay. Cricket की दुनिया से एक और धमाकेदार और चौंकाने वाली खबर आ रही है। Kane Williamson, जो कि न्यूजीलैंड टीम के मौजूदा कैप्टन हैं, वह कैप्टनसी छोड़ने की तैयारी कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वह सभी फॉर्मेट्स में कैप्टनसी को एंजॉय कर रहे हैं और वह हमेशा वही करते हैं जो कि टीम के लिए सही होता है, और अगर उनके कैप्टनसी छोड़ने से टीम का भला हो रहा हो तो वह बेझिझक इस पद को छोड़ देंगे। विलियमसन ने दो हज़ार सोलह में न्यूजीलैंड टीम की कप्तानी की कमान संभालनी शुरू की। उन्हें अपने करियर में एज अ कैप्टन कई बार आलोचनाओं का सामना भी करना पड़ा है। ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ तीन टेस्ट मैच की सीरीज में व्हाइट वॉश का सामना करने और बैट से भी कुछ खास कमाल ना कर पाने से उनकी काफ़ी आलोचना हुई। न्यूजीलैंड के फॉर्मर स्किपर brendon mccullam ने तो यह तक कहा था कि विलियमसन एक रिलक्टेंट लीडर हैं और वो अपनी कैप्टनसी को एंजॉय नहीं कर रहे हैं। विलियमसन ने कहा कि अब वह अपनी गेम पे फोकस करेंगे और टीम को राइट डायरेक्शन में ले जाने में हेल्प करेंगे। उन्होंने फरवरी दो हज़ार उन्नीस के बाद अपना पहला टी ट्वेंटी मैच चौबीस जनवरी दो हज़ार बीस को इंडिया के खिलाफ खेला। तो दोस्तों, आपको क्या लगता है, उनका कप्तानी छोड़ने का फैसला सही है या गलत? इस पर अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में बताएं और क्रिकेट से जुड़ी न्यूज, रिव्यूज और insights के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।